नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. आज मैं आपको दिवाली के पावन अवसर पर कुछ खास बात बताना चाहूँगा। ज़्यादातर घरों में एक सबसे बड़ी गलती की जाती है। हर व्यक्ति बाजार से कुछ ना कुछ नया सामान खरीद कर लाता है और अपने घर को दिवाली के अवसर पर सजाता है। दिवाली के शुभ अवसर पर अपने घर को सजाने के लिए हर व्यक्ति बाजार जाता है और बाजार से घर को सजाने के लिए बहुत सारा सामान लेकर आते हैं। उसमें से एक सामान ऐसा होता है जो कि जाने अनजाने में आप बहुत बड़ी गलती कर लेते हैं। वो क्या है? लक्ष्मी जी के चरण पादुका। आप बाजार से लक्ष्मी जी के चरण पादुका लेकर आते हैं और उन्हें लाकर अपने घर की हर एक चौखट में लगा देते हैं। जब वहाँ से आप आते जाते हैं तो जो लक्ष्मी जी के चरण पादुका है उनके ऊपर से आप आते जाते हैं, लेकिन उसमें आप जरा सा भी ध्यान नहीं रखते कि लक्ष्मी जी के जो चरण पादुका है उनके बीच में एक स्वास्तिक बना हुआ होता है। ज़्यादातर जितने भी लक्ष्मी जी के चरण पादुका आ रहे हैं उनके बीच में स्वास्तिक बना हुआ होता है और उस पर किसी भी व्यक्ति का ध्यान नहीं जाता और उसको सीधा अपनी चौखट पर लगा देते हैं। स्वास्तिक एक पवित्र चिन्ह है जिसे हम पूजते हैं। जिसे हम पूजते हैं उसका पैरों में क्या काम। आप इस दिवाली ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। आपने लक्ष्मी जी के चरण पादुका लेकर आने हैं तो सिर्फ चरण पादुका हो, बीच में स्वास्तिक बना हुआ नहीं होना चाहिए। आपने इस खास बात का जरूर ध्यान रखना है। मैक्सिमम घरों में देखने में आता है कि चौखट के बीच में लक्ष्मी जी के चरण पादुका लगे हुए होते हैं और उसके अंदर स्वास्तिक बना हुआ होता है। वैसे तो आदमी पूजा पाठ बहुत ज़्यादा करता है, लेकिन वहाँ पर जरा सा भी ध्यान नहीं देता, क्योंकि व्यक्ति वहाँ से हर रोज़ एक बार नहीं कई बार आता जाता है और ऐसा नहीं होता कि वहाँ पर उस चरण पादुका पर किसी की नज़र ना पड़े, लेकिन फिर भी लापरवाही बरत देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? इस दिवाली आप ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। आपको लक्ष्मी जी के चरण पादुका लेके आने हैं तो लेकर आए, उसको दरवाजे की चौखट पर लगाएं, लेकिन उसके बीच में स्वास्तिक बना हुआ नहीं होना चाहिए। यदि आप हर दिवाली इस बात का ध्यान रखते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके घर के अंदर खुशियां जरूर आएंगी, लक्ष्मी जी जरूर आएंगी। जो बात मैंने आपको बताई है, मेरी इस बात पर आप गौर कीजिएगा। आपने अपने यहाँ लक्ष्मी जी के चरण पादुका पहले से लगाए हुए तो आप उनको चेक कीजिएगा, उनके बीच में यानी लक्ष्मी जी के चरण पादुका के बीच में स्वास्तिक बना हुआ जरूर होगा।
यदि आपके यहाँ लगे हुए हैं तो आप वो लक्ष्मी जी के चरण पादुका वहाँ से जरूर हटाएं। ऐसा करने से आपके घर के अंदर पॉजिटिव एनर्जी जरूर आएगी। आपके घर के अंदर माँ लक्ष्मी, लक्ष्मी जी निवास जरूर करेगी। इस दिवाली आपने ये काम जरूर करना है। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को आप अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में, व्हाट्सएप ग्रुप पर, फेसबुक ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज जो मैंने विषय लिया है ये विषय एक बेहतरीन विषय है और हर घर के अंदर ऐसा देखने में आता है। हमारी 10 नवंबर 2021 से फ्री बेसिक ऑनलाइन vastu क्लासेस शुरू होने जा रही है। यदि आप bansal vastu परिवार के साथ जुड़ना चाहते हैं और free online basic vastu course करना चाहते हैं तो आप अपनी सारी डिटेल हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें हमारे पिताजी ने उस पुस्तक के अंदर वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है और इस पुस्तक को प्रिंट कराकर उन्होंने समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ भी उठाया है। आप भी हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। आप भी अपनी किसी साइट के प्रति हमारे से ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी अपने यहाँ इनवाइट कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।